the minimum of z at more than two point minimum or maximum value find करने है z is equal to हमारे पास 5x plus 10y है subject हमारे पास है x plus 2y is equal to 120 x plus y greater than or equal to 60 x minus 2y greater than or equal to 0 and x, y greater than or equal to 0 ये तो हमारे पास सब भी example हमने देखा रहे है ठीक है solution now x plus 2y is equal to 120 जो subject यहाँ first of all वो लिया ठीक है वहाँ पर हम क्या करें कि x is equal to minus 0 लिया यहाँ पर पूट करूगी x plus 2y is equal to 120 है x की वेल्यू zero put की 2y is equal to 120 that means y की वेल्यू के आएगी 60 similar यही equation में y की वेल्यू में 0 लिए तो मेरे पास answer क्या आएगा x plus 2y is equal to 100 है तो x is equal to हाँ, x is equal to 120 है, sorry, 100 है 120 है, तो यहापर 120 आजाएगा, अब x, y, x की value मैंने 0 ली तो y, 60 आए, 0 ली तो 60 आए, और y की value 0 ली तो, y की value 0 ली तो x 120 मिला है, यह मैंने लिख लिया, सिमिलर, अब किसके लिए subject की complete होगा, second वाल x plus y, is equal to 60, वो भी ले लिए, x की value ली वहाँ पर मैंने 0 ली, सेमें 0 लीगी, तो क्या रहोंगी, y is equal to 60, अब x की value 0 ली, अब y की value 0 लीगी, यही equation में, तो हमारे प्यास रहेगा, x is equal to 60, मतलब x, y हमें कहां मिला 60, मैं क्या लिख सक यह भी हो गया, similar, x, 2y is equal to 0 है, यह third subject, x, 2y is equal to 0, x is equal to 0 लिया, x, 2y is equal to 0 है, question मेरे पास, बिसमें x की value, मैंने 0 put की, 2y is equal to 0 है, तो y is equal to 0 है, x is equal to 0 है, y is equal to 0 है, तो मैं second वार यह नहीं कर सकती, कि चलो मैं y की value 0 लीग, यह नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि हमें, यह पर x is equal to 0 है, 0 है, y is equal to 0 मिल गया, तो यह क्या करूंगी, देखो, now put, put में क्या करूंगी, x, 2y, x की value क्या लेखती हो, और y की value क्या लोंगी, तो मुझे answer 0 मिलेगा, बरापर, तो मैं x की value 120 ले रही हो, and y की value 60 ले रही हो, ठीके, now lhs is equal to, क्या हमारे पास x, 2y, हमें answer क्या लेखना ह 0, x की value 120, minus 2, into y, y की value 60, इन दोंग 120, into 120, 0 आ गया, मतलब यह चलेगा, अब मैंने x की value 120 और 60 क्यों लिया, तो हमारे पास हमें दिखाए दे रहे हो, 60 और 120, 60 और 120 की according ही चल रहा है, that means मैंने यह उस तरह से set up किया, ठीके, अब हमारे पास equation 1, 2, 3 है, कैसे है, यह हमारे subject है, वो subject में से हमें A, B, C, D, E, F, हमने यह find किया, कैसे find किया है, हमारे पास था है, देखो, 0, 60, 120, 0, x की value 0 थी और 60 थी थी, आप हमें लिखा, 0, 60, नाम वगरा जो भी वो चलेगा, यह पहले लिखो, यह पहले लगा, वो भी चलेगा, ठीके, तो 120, 0 हो, यह 120, 0, मैंने A नाम इसको में B नाम दे दिया, सेमे 0, 60, 0, 60, को मैंने D नाम दिया किया, equation number 2 के लिए था, x plus 2y, x plus y is equal 6 के लिए था, यह वाला, ठीके, और यहाँ पर, क्या यहाँ, यहाँ पर मैंने लिखना बूल गए, x, y, क्या है, 0, 0, 0, 0, और x की लिए यहाँ पर क्या थी, क्या लिए थी मैंने 120, और y क्या था, 60, जो आ गया, 00, 120, और 60, ठीके, अब हमें क्या ड्रो करना है, diagram ड्रो करना है, तो diagram कैसे ड्रो करेंगे, तो equation 1 का, first of all, diagram ड्रो करेंगे, a और b की value मेरे पास है, a, x का क्या 120 और 0, x का 120 और y का 0 है, x का 120 यह वाला, a 120 और 0 हो गया, मतलब है, यहाँ पर y पर 60 ते, यहाँ पर मैंने लिख रहा है, अब यह दोनों लाइन को मैं ऐसे जॉइन कर दूंगी, यह मैंने लाइन ले लिए, ठीक है, यह लाइन ले लिए, उसका नाम क्या है, x plus y is equal 1 दे लिए, जो मैंने लिख लिया, अब second, 60, 0, c की नाम देना है, 60, तो यह रहा है, 60, 0, c की नाम दिया, यहाँ पर मैंने लिख लिए, 0, 60, पर भी मैंने लिख लिख लिया, इख लिया, यह दोनों को मैंने जॉइन कर दिया, यहाँ से पूरी ले ले लिए, उसको नाम क्या है, x plus y is 60, यहाँ पर है यह वो मैंने लिख लिया, similar third के लिए, 0, 0, 0, 0, f, 120 औ 60, x के बुस्ता जिरो-जिरो से E और F को जॉइंट करना है ना तो E मेरा 00 यहाँ पर था और F यहाँ पर था तो इसको में यहाँ से ऐसे कर फुरा लाइन बना दी और उसको नाम जो है उसको वो नाम दी X-2Y is equal to 0 अब मुझे यह देखना है कि यह क्या है ट्राइंगल यह भी ट्राइंगल है यह क्या है रेक्टेंगल हमें रेक्टेंगल के लिए ही फाइन करना है यह एरिया के लिए ही फाइन करना है आंसर तो मेरे पास इसकी वैल्यू है इसकी भी वैल्यू है बराबर पर मेरे बास इसकी और इसकी डावल्यो नहीं, is not these two value I mean, I am fine तो यहां पर यह आपको पता है कैसे करते हैं तो यह सिमिला है 2y 2y कैंसल x plus x 2x आ गया 120 x की वैल्यू मेली गई मिल गई और x की वैल्यू को मैंने equation 1 या 3 दोनों में से किसी एक में पूट कर दिया ठीक है पूट x is equal to 60 यह y is equal to 30 मतलब मुझे यहां की वैल्यू मेली यह x की वैल्यू क्या मिली 60 और 30 अब इसकी वैल्यू मेरे पास मुझे मिलगा मुझे इसको वैल्यू भी फाइंड करनी तो देखो यह यहां पर लाइन जा रहे थे x,2 x minus 2y is equal to 0 यह वह तो common है पर यह लाइन कॉन सी है तो x plus y is equal to 60 तो नाव equation 2 and 3 we have equation 2 and 3 मेंने ले लिया जो था वह मेंने ले लिया पर मुझे यहां पर मुझे दिख रहा कि मुझे यहां पर यह दोनों को similar कर दूगी तो अच्छा रहेगा तो मैं equation equation 2 को multiply कर रही हूँ 2 से क्योंकि यहां पर 2 2 कर सकती हूँ तो आंसर आ जाएगा ठीक है तो इसको 2 से multiply करोगे और इसको तो 1 से multiply करना है तो यह इस तरह हुआ 2x plus 2 is equal to 120 x minus 2 is equal to 0 plus minus that means cancel plus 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 2x plus x 3x 120 x is equal to 4 to answer आ गया x की value मैंने दोनों ऐसे कोई भी equation में put कर दूंगी x minus 2 is equal to 0 में मैंने put के तो y is equal to 20 मिल गया ठीक है अब मुझे उसकी value भी मिल गई 14 x 20 यहाब मैंने लिखा है एकदम स्मॉल लाइटिंग से यह हमें 4 value मिल गई अब हमें maximum और minimum value find करना है तो corner point में ले रही हूँ हमें जो rectangle मिला उसकर सभी के value में ले ले लिया और यह तो common था और pq हमने find किया जो line बनी थी वह ठीक है अब corresponding value of z 5x plus 10y हमारे पास था ना 5x plus 10y वह मैंने ले लिया और उसमें यह सभी value put कर दी तो हमें क्या मिला 300 400 600 600 अब maximum कौन सी है maximum बड़ी वाली और minimum छोटी वाली यहाँ पर दीख रहा है यह 3 minimum और यह दोनो maximum है तो मिले लिखा the minimum value of z minimum value of z 5x plus 10y is 300 at a point वो point कौन सा है c 60 0 वो लिक लिए and the maximum value of z 5x plus 10y is 600 at all point all point on the line segment joining the point कौन सा वाला q 60 30 and कौन सा वाला a 120 0 600 600 है ना वो दोनो maximum है that means हो गया